Hello guys, welcome to all of you my channel shalini jain और आज हम तैयार करेंगे मेथी पनीर की बहुत ही टेस्टी सब्जी। चलिए देखते हैं इसे। मेथी पालक की सब्जी तैयार करने के लिए एक बड़ा कटोरी मेथी ले ली है चॉप की हुई। तो इसकी मैंने पहले डंठल हटा ली थी, तो उसे तीन बार साफ पानी में धो लिया था और उसे बारीक बारीक चॉप कर लिया था। तो इसी तरीके आप पहले से ही इसे तैयार करके रख लें और साथ में ले लीजिए ढाई सौ ग्राम पनीर। अब सब्जी छौंकने की तैयारी कर लेते हैं। तो कढ़ाई गैस पर रख दी है, गैस को स्लो कर दिया है और अब डाल रहे हैं इसमें एक बड़ा चम्मच Desi ghee. तो ये बिना पिघला हुआ है, यदि पिघला हुआ लें तो दो टेबल स्पून Desi ghee ले लें। घी गर्म हो जाएगा तब इसमें डाल दीजिए जीरा। यहाँ मैंने पौन चम्मच जीरा लिया है। और रेसिपी की फुल डिटेल के लिए please check out in the description box. अब हम इसमें डाल देंगे पत्ता मेथी। तो ध्यान रखिए पत्ता मेथी में बिल्कुल भी पानी ना हो, नहीं तो आपके ऊपर घी के छींटे भी आ सकते हैं। इसे अच्छी तरीके से भूनेंगे। भूनने से क्या होता है, इसमें जो कड़वापन होता है ना वो निकल जाता है। तो सब्जी जब बनकर तैयार होती है तो वो कड़वी नहीं लगती है। अब डाल दीजिए इसमें हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्च और दो इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया था, मिक्सी में पेस्ट बना लिया था। जब ये पक जाएगा उसके बाद हल्दी डाल दीजिए थोड़ी सी, अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद डाल दीजिए लाल मिर्च। मैंने चौथाई चम्मच डाली है। कश्मीरी मिर्च ले लेंगे फुल एक चम्मच भरकर, बहुत अच्छा कलर आता है। देगी मिर्च डाल दी है आधा चम्मच। धनिया पाउडर डाल देंगे और अब नमक अपने स्वाद के अनुसार। एक बड़ा चम्मच फुल भरकर मलाई ले लीजिए फ्रेश। अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। घी छोड़ने लगेगी ये। गैस को बिल्कुल स्लो रखना है। ये देखिए घी आ गया है ऊपर। अब डाल दीजिए इसमें एक टेबल स्पून दही। इसे भी लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट सकता है। सब्जी को जितना पकाएँगे सब्जी उतनी ही अच्छी बनकर तैयार होगी। एक चम्मच चीनी डाल दी है। चीनी डालने से जो टेस्ट होता है वो एनहेंस होता है। ये घी आना स्टार्ट हो गया है चारों ओर। अब डाल दीजिए इसमें पिसा हुआ टमाटर। मैंने यहाँ पर तीन टमाटर लिए थे, इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया था मिक्सी में पीस कर। अच्छी तरह से इसे भी चलाएँगे और घी छोड़ने तक पकाते रहेंगे। ये देखिए घी छोड़ना स्टार्ट हो गया है। अब डाल दीजिए इसमें कटे हुए पनीर के पीसेस। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और स्लो गैस पर इसे अब ढक्कन लगाकर ढक देंगे और इसे पकाएँगे लगभग 10 से 15 मिनट। बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर हो गया। जो सब्जी में जितना हमने घी डाला था उतना ऊपर आ गया है। इसका मतलब जो सब्जी है हमारी पककर तैयार हो गई है। अब गैस को बंद कर दीजिए।
और लीजिए, मेथी पनीर की एकदम टेस्टी वाली सब्जी पककर तैयार है और इसे गर्मा गर्म रोटी, पूड़ी या किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए। तो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं डेली नई रेसिपी अपलोड करती हूँ। और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी नई रेसिपी अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स, इसी तरह नई रेसिपी में आपके साथ मुलाकात होती रहेगी। तब तक के लिए thank you, bye bye.